हेलो स्टूडेंट्स, नमस्कार, सत श्री अकाल बेटा, कैसे हैं आप सब? I hope बेटा सभी लोग अच्छे होंगे। वेल, आज जून जून खत्म हो गया, जुलाई स्टार्ट होने वाला है बेटा, और देखते देखते ही सीबीटी वन जो होने वाला है ssc का बेटा, वो भी उसका भी डेट आ गया। मुश्किल से तीन महीने बचे हुए हैं और आपका एग्जाम हो जाएगा सीबीटी वन का। द ओनली थिंग इज बेटा, हम लोग ये समझते हैं आसान है बेटा, याद रखिएगा ssc का जो सीबीटी वन वो आसान नहीं होता है, ये अपने दिमाग में बैठा लीजिएगा बेटा। वैसे तो यूट्यूब पे आजकल क्या चल रहा है, इतना आप लोग को उड़ा दिया जाता हुआ में कि एक तरफ से अगर कहते हैं भैया एक तरफ से कोर्स लो, एक तरफ से ज्वाइनिंग ले लो, ठीक है, इतना हुआ चलता है। बट बिलीव बेटा, इतना भी आसान नहीं है आपका ssc का सीबीटी वन, ये अपने दिमाग में बैठा लीजिए, अभी भी समय है। क्यों भैया? सबको ये पता है बेटा कि ssc में जो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट वन होता है वो आपका यहाँ पर 200 मार्क्स का होता है, दो घंटे का होता है, और बेटा इसमें आपको ये ध्यान रखना है टेक्निकल और नॉन टेक्निकल दोनों होता है, सबको पता है बेटा। मैं आपसे कह रहा हूं कि यार आप सब लोग सुनते होंगे यार यार सर ssc je की किताब उड़ाते हैं, बहुत लप्पो क्वेश्चन होते हैं, होते हैं बेटा, लप्पो क्वेश्चन होते हैं, लेकिन यहाँ पे मैटर ये नहीं करता कि तो भैया कि यहाँ पर तुमने कितने लप्पो क्वेश्चंस को अच्छे से किए, मैटर ये करता है भैया तुम ना रेंज तुम्हारा कितना बड़ा है। जैसे कि मैं तुमसे ये कहूं कि देख भाई तुम कुछ मत पढ़ो, तुम बिना पढ़े जाओ SSC JE का एग्जाम दे लो बेटा, बिलीव मी तुम 50 क्वेश्चन तो ऐसे ही मार दोगे, 50 क्वेश्चन बेटा मार के चले जाओगे, बिकॉज ssc बेटा किसी को भी नाराज नहीं करता है बेटा। तुम, हम कह रहे हैं ना, तुम कुछ मत पढ़ के जाओ, तुम बस SSC JE का एग्जाम देने चले जाओ, 50 क्वेश्चन तुम ऐसे ही मार दोगे, इतने बेटा आपको वहां पर लप्पो लप्पो सिंपल क्वेश्चन मिलेंगे। बट मैटर ये करता है क्या भैया 50 नंबर पे तुम्हारा सिलेक्शन हो जाएगा, 200 मार्क्स का क्वेश्चन है, 50 नंबर पे तुम्हारा सिलेक्शन होगा? नहीं सर जी, बिल्कुल नहीं होगा आपका 50 नंबर पे तो सिलेक्शन को बेटा छोड़ दीजिए। ये ध्यान रखिए बेटा कि इसका मतलब ये नहीं होता कि आपका 50-60 आपने क्वेश्चन कर लिए तो आप लोग बहुत बड़े वीर हो गए बेटा। ध्यान रखिएगा जैसे जैसे आप लोग आगे बढ़ोगे बेटा वैसे वैसे क्या होता है, इसमें बहुत लोग आएंगे। स्टार्टिंग में आपका जीरो से लेकर 70 नंबर तक बच्चे बहुत आएंगे, जैसे जैसे बेटा आगे बढ़ोगे वैसे वैसे लोगों की संख्या कम हो जाएंगी, और जैसे बेटा आप लोग क्या करोगे 100 प्लस जाना शुरू करोगे, आपको देखोगे कि जो स्टूडेंट्स है बेटा वो बहुत कम होना शुरू कर देंगे। क्यों? वो रेंज नहीं होता बेटा, सब लोग उस रेंज की पढ़ाई नहीं कर पाते। कोई पढ़ेगा क्या भैया मशीन पढ़ लिया, पूरा पढ़ लिया, एकदम एकदम भीतर एकदम डीप में पढ़ लिया, भैया मशीन कितना पूछेगा, 20 25 30, उससे ज्यादा थोड़ा पूछेगा। तो आपको ये ध्यान रखना पड़ेगा इसमें आपका जो रेंज है बहुत बड़ा है। और ssc एग्जाम को बेटा इसलिए कहा जाता है कि यार इसमें तुमको पेशेंस रखना होता है, हर चीज पढ़ना पड़ेगा, एक सब्जेक्ट छोड़े बेटा सिलेक्शन छूटा।
ये ध्यान रख के बेटा पढ़ाई करना, अभी भी समय है, शुरू कर दीजिए सीबीटी वन का। और उसके बाद बेटा सीबीटी टू भी आने वाला है, जिसके लिए अगर आप बेटा हमें तुमसे कहें कि तुम लोग कितने लोग बच्चे इसमें से हो जो रोज दो पेज लिखते होगे, खाओ कसम किसी की, चलो माँ की कसम मत खाओ, माँ को क्यों लाना बीच में, किसी भी कसम खाओ जिसको तुम मानते हो, नहीं लिखते हो बेटा। अभी तुम दो पेज अगर नहीं लिख रहे हो रोज, दिल्ली में बेटा सीबीटी वन होने के बाद हमने बच्चों को देखा है बेटा आते हुए क्वेश्चन छोड़ के आते हैं। क्यों लिख ही नहीं पाते, वो स्पीड नहीं होती है। क्यों नहीं होती स्पीड? कौन लिख रहा है आजकल? आजकल लिखने वाला जो प्रचलन है खत्म हो चुका है। सीबीटी टू जो होता है मेंस लिखने वाला होता है, ठीक है। तो कोशिश ये करिए कि अभी से ही बेटा दो दो लाइन दो दो पेज लिखना शुरू कर दो। नहीं कुछ लिखने का मन करे बेटा जय श्री राम ही लिखते रहो। अरे नहीं बच्चे भगवान जी हम नास्तिक हैं ये वो, तो बेटा अपना जो भी रिलीजन होगा उसको नाम लिखो, नहीं तो बेटा किसी रिलेशनशिप में जिसको उसका नाम लिखो, एटलीस्ट कुछ लिखो यार, हाथ में प्रैक्टिस होनी चाहिए। ये जो शॉर्ट्स घुमाते रहते हो बेटा उससे ना होगा, फिर एग्जाम में भी ऐसे से नहीं करने से नहीं लिख पाओगे। लिखना का प्रैक्टिस शुरू कर दीजिए, क्योंकि जो आपको यहाँ पर सीबीटी वन के बाद समय मिलेगा उतने समय में आप लोग पूरा क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाओगे, ये ध्यान रखिएगा। और अभी जो आपको बेटा सीबीटी वन पे हम फिर से कह रहे हैं, ये यहाँ पर बहुत लोग आएंगे, आपको बेटा इसके अंदर आना है और इसी में आपको सिलेक्शन मिलेगा। तो आप भैया ये ध्यान रखिएगा कि शुरू के अगर तुम 50 से 70 80 क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो बेटा, कोई मैटर नहीं करता, इसमें आना है तो बेटा आपको कम से कम 150 मार्क्स लेके आना पड़ेगा, तब जाके बेटा सिलेक्शन होगा आउट ऑफ 200। तो ये दिमाग में रखिएगा, ssc बेटा आसान खेल नहीं है। और उसके लिए फिर से मैं कह रहा हूँ बेटा 10 चीजों को पढ़ने की जरूरत नहीं है, या एक यूथ की बुक ले लो बेटा, एक जेबी गुप्ता ले लो और एक आईईएस का पब्लिकेशन का बुक ले लो, मोर देन एनफ है टेक्निकल के लिए, चाहे आप किसी भी ब्रांच के हो बेटा। उसके बाद आपका बेटा जो नॉन टेक वाला पार्ट है उसमें या तो तुम क्या करो बेटा लूसेंट लो या फिर मनोहर पांडे, कोई एक, दोनों नहीं बेटा, इतना समय नहीं है कि दोनों तुम कंप्लीट कर सकोगे, ठीक है। तो या तो मनोहर पांडे या तो लूसेंट एक लो, और साथ में करंट अफेयर के लिए एक स्पीडी आती है बेटा, स्पीडी करके बुक आती है, इसको ले लीजिए, ये बेटा आपको बहुत अच्छे से पूरे एक साल का कवरेज दे देगा। ये चीजें आपके पास होनी चाहिए। उसके बाद कमरे में अपने आप को बेटा बंद कर लो, किसकी शादी हो रही है किसकी मैयत है भूल जाओ बेटा, पाँच छः ध्यान छह महीने के लिए सिलेक्शन ले जाओगे, अदरवाइज हर साल वही चीज रिपीट होगा जो कि होता हुआ आ रहा है। तो थोड़ा सा अपने पाथ को बदलिए, सीखिए, पढ़िए, आगे बढ़िए बेटा। और ध्यान रखिए, अगर आप लोग को हम लोग से गाइडेंस चाहिए तो बेटा हम लोग तो हमेशा आप लोग देखते हैं, गाइडेंस देते रहते हैं आप लोग को। साथ में बेटा अगर आप लोग कोर्सेज को अवेल करना चाहते हैं तो बेटा आप लोग कोर्स अवेल कर सकते हैं। हमने कहा बेटा कि हम लोग गाइडेंस देते हैं, किसी को फोर्स नहीं करेंगे कि हाँ भैया आ जा भैया, प्लीज प्लीज आ जा भैया आ जा, नहीं बेटा देख, अगर तेरे को एक प्रॉपर वे में सिलेक्शन चाहिए तो बेटा हम लोग का नया बैच स्टार्ट हुआ है, ऑल इन वन बैच, जिसको बेटा आप लोग आज अवेल कर सकते हो मैक्सिमम डिस्काउंट के साथ। और बेटा ये आप छह घंटे इसके लिए बाकी है, आप लोग ऐप पे जाके इसको ले सकते हैं। बस ध्यान रखिएगा, एक कोड हमेशा याद रखिएगा, that is your G A double one double one code लगा दीजिएगा जब भी आप लोग कोर्स को परचेज करेंगे, इससे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा बच्चा। और फिर से मैं कह रहा हूँ बेटा पढ़ना पड़ेगा, सिर्फ कोर्स लेने से अगर सिलेक्शन होता है बेटा तो हमारे घर में पाँच छः ठो हैं, सबको लखड़ा देते हैं, समझा। इसलिए मेहनत करनी पड़ेगी, सिलेक्शन मिल जाएगा। हम आप लोगों को गाइडेंस देते रहेंगे, तैयार रहिए। और इस कोर्स को अवेल करना है तो बेटा इसके लिए छः घंटे बाकी है, गिव योर बेस्ट, ले सकते हैं तो ले सकते हैं, अच्छे से पढ़ाई करिए, सिलेक्शन लेना है बेटा तो। बाकी तो बेटा बड़ी बड़ी बातें हो रही हैं, ठीक है। Thank you so much, God bless you. मिलते रहेंगे और आप लोगों को गाइड करते रहेंगे। Take care of yourself and just keep smiling. Thank you so much.